Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Paper Hacker. आज का जो टॉपिक रहने वाला है बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, रमन स्पेक्ट्रा एवं अवरक्त स्पेक्ट्रा में अंतर। ठीक है, रमन स्पेक्ट्रा और अवरक्त स्पेक्ट्रा में क्या अंतर है समझते हैं आज के टॉपिक से। ठीक है, तो हमारा जो टॉपिक है रमन स्पेक्ट्रा दिया हुआ है, उसके बाद में अवरक्त स्पेक्ट्रा। ठीक है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है रमन स्पेक्ट्रा में और अवरक्त स्पेक्ट्रा में। तो रमन स्पेक्ट्रा जो होता है जल को विलायक के रूप में प्रयुक्त कर लेता है। ठीक है, रमन स्पेक्ट्रा होता है वो जल के रूप में प्रयुक्त किया, ये जल को विलायक के रूप में प्रयोग करता है। और जो अवरक्त स्पेक्ट्रा होता है इसमें जल का कोई यूज नहीं होता है। रमन स्पेक्ट्रा के लिए अणु की जो ध्रुवणता होती है वो उत्तरदायी होती है, लेकिन जो अवरक्त स्पेक्ट्रा होते हैं वो वर्णक्रम अणु के स्थायी विद्युत द्वयाघूर्ण में परिवर्तन पर निर्भर करते हैं। रमन स्पेक्ट्रा विकिरण प्रकीर्णन के द्वारा प्राप्त होता है। रमन स्पेक्ट्रा जो है वो विकिरण प्रकीर्णन के द्वारा प्राप्त होगा, लेकिन जो अवरक्त स्पेक्ट्रा होता है यह अणुओं द्वारा अवरक्त विकिरणों के अवशोषण के कारण प्राप्त होता है। यानी अणुओं द्वारा जो अवरक्त विकिरणों में जो अवशोषण होता है उसके कारण अवरक्त स्पेक्ट्रा प्राप्त होता है। रमन स्पेक्ट्रा द्वारा विशुद्ध पदार्थों का ही परीक्षण किया जा सकता है, लेकिन अवरक्त स्पेक्ट्रा के लिए यह दशा आवश्यक नहीं होती है। और रमन स्पेक्ट्रा रेखाओं की आवृत्तियों रमन स्पेक्ट्रा रेखाओं की आवृत्तियां अवरक्त क्षेत्र में पड़ती हैं। तो रमन स्पेक्ट्रा की जो आवृत्तियां होती हैं रेखाओं की वो अवरक्त क्षेत्र में पड़ती हैं, और जो अवरक्त स्पेक्ट्रा की जो स्पेक्ट्रमी रेखाएं होती हैं वो भी अवरक्त क्षेत्र में ही पड़ती हैं। तो इस प्रकार से रमन स्पेक्ट्रा और अवरक्त स्पेक्ट्रा में आपका डिफरेंस था, इम्पोर्टेंट है बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि डिफरेंस भी आ जाते हैं रमन स्पेक्ट्रा और अवरक्त स्पेक्ट्रा के बीच में क्या अंतर है आपके सामने है, आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं, अदरवाइज आप नोट्स को ले सकते हैं। तो लगातार हमारे चैनल के माध्यम से इसी तरह की वीडियोज़ आपको सीरीज़ में मिलती रहती हैं। लगे रहिए हमारे चैनल Paper Hacker के साथ में, फिर किसी नई वीडियो में हम फिर उपस्थित होते हैं।